हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को स्वागत है मेरे YouTube channel Prasen Hindi tech में। फ्रेंड्स, आप अगर PF मेंबर हो तो ये वीडियो आप ही के लिए है। आज एक गुड न्यूज़ देने वाले हैं ऑल PF Members के लिए, जो कि है pf interest के बारे में। आज है 4 मार्च 2021, जहां आज के दिन में सीबीटी का मीटिंग होने वाला था। वो मीटिंग आज हो चुका है। उस मीटिंग में कुछ गुड न्यूज़ दिया हुआ है, तो आज इस वीडियो में हम लोग उस गुड न्यूज़ को शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेरा नाम है प्रसेनजीत और आप देख रहे हैं Prasen Hindi Tech। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज है 4 मार्च 2021। आज Srinagar में सीबीटी का मीटिंग बैठा हुआ था, जहां पर कुछ गुड न्यूज़ दिया हुआ है PF के इंटरेस्ट के बारे में। तो चलिए हम लोग जो उस CBT meeting में जो Press release जारी किया गया था, उसके जो डिटेल्स PF के इंटरेस्ट के लिए जो कहा गया था वो आज हम लोग देख लेंगे आगे वीडियो में। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, अब स्क्रीन में यहाँ पर लिखा हुआ है, सेंट्रल बोर्ड ने वर्ष 2020-21 के लिए अपने ग्राहकों को 8.50% ब्याज दर की सिफारिश की। यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे पोस्टेड ऑन 4 मार्च 2021 दो बजकर इक्यावन मिनट में ये न्यूज़, ये Press release जारी किया गया है। नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है, EPF के केंद्रीय न्यासी बोर्ड के 228वीं बैठक आज Jammu & Kashmir के Srinagar में श्रम और रोजगार राज्य मंत्री Shri Santosh Kumar Gangwar की अध्यक्षता में हुई। बैठक में उपाध्यक्ष Shri Apurva Chandra, सचिव तथा सदस्य सचिव श्री सुनील बर्तवाल, केंद्रीय भविष्य निधि आयुक्त आयुक्त उपस्थित थे। सेंट्रल बोर्ड ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए अपने ग्राहकों को संचित EPF पर 8.50% वार्षिक ब्याज देने की सिफारिश की। ब्याज दर आधिकारिक रूप से सरकारी बजट में अधिसूचित होने के बाद EPFO ग्राहकों के खाता में ब्याज दर जमा करेगा। तो फ्रेंड्स, ये था PF Members के लिए एक गुड न्यूज़, जो कि है 8.50% आपको इंटरेस्ट मिलेगा, जो कि इससे पहले जो हम लोग को मिलता था 2019-20 में 8.50, उसी में सेम हम लोग को इस साल भी हम लोग को जो PF Members है उनके लिए भी ये इंटरेस्ट रेट चालू रहेगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये जो इंटरेस्ट रेट है बहुत ही अच्छा है हम लोग और PF मेंबर के लिए। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.